Hi everyone, welcome to BHU Pathshala. GK and GS की जो सेट चल रही थी वो इसका ये सेकंड पार्ट है। This is part two. और पार्ट वन में जो वॉइस की प्रॉब्लम थी वो इस वीडियो में रिजॉल्व कर दी गई है। सो इस वीडियो में आपको क्लियर और क्रिस्टल क्लियर वॉइस आपको सुनने के लिए मिलेगी। और अगर आप हमारे कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं तो ऊपर दिए इस नंबर को मतलब कॉल करें, इस नंबर पे हमें वो व्हाट्सएप करें और हमारे प्रीमियम कोर्सेज को ज्वाइन करें। And for better experience you can also download bhu Pathshala app from Play Store, that is free of cost. So चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने इस सेट को। Question number one is which was the dockyard city of Indus Valley Civilization. Sindhu घाटी सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह मतलब कि बंदरगाह कौन सा था? तो जो ये लोथल शहर था ये बंदरगाह था सिंधु घाटी सभ्यता का। Okay, question number second is what is the name of the book written by Megasthenes. Megasthenes के द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम क्या है? तो ये इंडिका पुस्तक है, मेगस्थनीज के द्वारा लिखी गई है। Question number third is which king started Shaka era. Shaka संवत की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो शक संवत की शुरुआत राजा कनिष्क के द्वारा की गई, वो भी अठहत्तरवीं एडी में, अठहत्तरवीं ईस्वी में। Okay, question number four is Nagananda, Ratnavali and Priyadarshika are writings of. Nagananda, Ratnavali और प्रियदर्शिका किसकी कृतियां हैं? तो ये तीनों ही हर्षवर्धन की कृतियां हैं। Written by all of this three are written by Harshvardhan. Question number five is where is the Meenakshi temple situated. Meenakshi मंदिर कहाँ स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है। And question number six is where is International Research Centre for Rice is situated, और we can also say that where is International Rice Research Centre is situated. तो राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो यह फिलीपींस में स्थित है। And National Rice Research Centre जो है अपना राष्ट्रीय इंडिया का, ये कटक में स्थित है। Question number seven is which day is celebrated as National Youth Day in India. राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय युवा दिवस बारह जनवरी को मनाया जाता है और इस दिन स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन भी होता है। In how many fields Nobel Prize is given. Nobel पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो नोबेल पुरस्कार कुल छः क्षेत्रों में दिया जाता है, ठीक है। और वो क्षेत्र हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, Medicine, economics, literature and peace. Question number nine is study of coins is known as. सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। Question number ten is in which year Balwant Rai Mehta committee was formed. Balwant Rai Mehta समिति का गठन कब किया गया था? तो इस समिति का गठन उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी C D community development programme C D P को रिव्यू करने के लिए, और सी डी पी उन्नीस सौ बावन में लॉन्च की गई थी यानी स्टार्ट की गई थी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, that is question number eleven, under which article of Indian constitution C A G is appointed. भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा की नियुक्ति की जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा option D, that is one forty eight, and our current C A G is G C Murmu. और सी ए जी का फुल फॉर्म क्या होता है? Comptroller audit general. Question number twelve is under which article of Indian constitution finance commission is formed. भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग संगठित किया गया? तो अनुच्छेद दो सौ अस्सी के अंतर्गत वित्त आयोग संगठित किया गया। और हमारे present chairman of finance commission हैं N K Singh, Nand Kishore Singh. Question number thirteen is on the recommendation of which committee fundamental duties were added to Indian constitution. किस समिति की अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए? तो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए और ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए थे। और जो बयालीसवां संविधान संशोधन है अपना forty second, forty second constitutional amendment, this, this is also known as mini constitution, इसे मिनी संविधान के नाम से भी जाना जाता है। अगली स्लाइड पे चलते हैं एंड क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रश्न संख्या चौदह है, who is the writer of the book planned economy for India. Planned economy for India नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं M Visvesvaraya. Question number fifteen is which of the following pass is situated in Himachal Pradesh. निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में है? तो शिपकिला दर्रा ये जो है ये हिमाचल प्रदेश में है। और ऑप्शन नंबर बी के बारे में हम बात करें, ये ऑप्शन नंबर बी है, तो ये, ये जो है ये लद्दाख में स्थित है, ठीक है। And option number C Nathula, ये जो नाथुला पास है ये सिक्किम में स्थित है। Okay, question number sixteen is Kalidas was the court poet of which king. Kalidas किस राजा के राजकवि थे? तो कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के राजकवि थे।
Option number C will be the right answer for this question, 16 number के लिए। ठीक है, अगली स्लाइड पे चलते हैं हम लोग। Question number 17 is which of the following metal is used in treatment of cancer. निम्नलिखित में से कौन सा धातु कैंसर के उपचार में प्रयोग होता है? तो जो कोबाल्ट 60 होता है वो कैंसर के उपचार में प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर 18 है with which sport Uber Cup is related. Uber Cup किस खेल से संबंधित है? तो ये उबर कप है ये बैडमिंटन से संबंधित है। Question number 19 is who proposed big bang theory. Big bang सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? इसका आंसर सही हो जाएगा जॉर्ज लेमेट्रे। जॉर्ज लेमेट्रे ने बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। Question number 20 is what is the minimum age to be elected as a member of legislative council. Vidhan Parishad के सदस्य निर्वाचित होने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 30 वर्ष। और एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, what should be the minimum age to be the prime minister of our country. Okay, and so this is the end of this video, and please subscribe our channel BHU Pathshala for more updates. You can download our app from Play Store, that is bhu Pathshala, that is free of cost. And if you want to experience our prime courses, then please contact on the number that I am sharing it with you. This, uh, and the number is, and the number is, uh, this number 9519383272. Okay, thank you.